नीचे दिए गए शब्दों में सही बिंदु या चंद्र बिंदु लगाकर उन्हें दोबारा लिखिए। जैसे अजता अजता लिखा हुआ है, अजंता आएगा, जनता, देखो ये रहा। टाग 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 लिखा हुआ है, टांग, ये देखो टांग, अंग चंद्र बिंदु की अंग की मात्रा। आकृतिया, आकृतियां, दिखाए, दिखाएं, ठीक है। नीचे दिए गए वाक्यों को सही कारक चिन्ह लगाकर पूरा कीजिए, मतलब सही वर्ड। देखो अजंता डैश गुफाएं सुंदर हैं, अजंता के लिए, की, मैं, ने, को, तो क्या है, अजंता की गुफाएं सुंदर हैं। बच्चों डैश मामा जी के घर में खूब मजे किए। बच्चों, बच्चों के लिए, बच्चों में या बच्चों ने मामा जी के घर में खूब मजे किए। तो यहाँ पे आएगा बच्चों ने मामा जी के घर, बच्चों ने मामा जी के घर में खूब मजे किए। मामा डैश रोहित डैश बुलाया, मामा ने रोहित को बुलाया। रोहित दीदी डैश चाय लाया, रोहित दीदी के लिए चाय लाया। गुफाओं, गुफाओं डैश गुप अंधेरा था, गुफाओं में, ठीक है, गुफाओं में होता है, तो यहाँ पे देखो गुफाओं में घूप अंधेरा था। और अब देखिए नीचे दिए गए शब्दों में प्रत्यय व उपसर्ग लगाकर नया शब्द लिखिए। तो आपको प्रत्यय का वर्ड पता होना चाहिए, प्रत्यय क्या होते हैं, उपसर्ग क्या होते हैं। प्रत्यय वर्ड वो वर्ड होते हैं, वो शब्द होते हैं जो वर्ड के लास्ट में लगते हैं, ठीक है। जैसे चित्र जमा कार, जैसे चित्र वर्ड लिखा हुआ है, यहाँ पे अगर लास्ट में वर्ड जुड़ा है, कार जो जोड़ा है वो है प्रत्यय, तो चित्रकार बन गया है, ये बना प्रत्यय। और उपसर्ग क्या होते हैं, जो वर्ड आगे चलते हैं, मतलब शब्द आगे जुड़ते हैं। जैसे ज लिखा हुआ है और मैंने वी पे डाल दिया तो वो हो गया उपसर्ग, आगे जुड़ने वाला। जैसे चित्र जमा कार, चित्रकार, वी जमा जय, विजय, चित्र जमा इत, चित्रित, कला जमा कारी, कलाकारी, उप जमा यश, ओ सॉरी अप जमा यश, अप यश। तो ये आपको ये लिखे दिए हुए वर्ड्स, ठीक है। तो यही देखो प्रत्यय और उपसर्ग की आपको यहाँ डेफिनेशन भी दी हुई है। जो शब्दांश मूल शब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनाते हैं। देखो यहाँ पे चित्र था और एक कार मैंने वर्ड जोड़ दिया तो नया शब्द बन गया ना चित्रकार, तो यही है। तो उनमें अर्थ विशेषता या बदलाव लाते हैं उन्हें प्रत्यय कहते हैं। और उपसर्ग क्या होते हैं, जो आगे, जैसे ये देखो जय था और मैंने वी जोड़ दिया तो विजय, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन में आपके पास क्या है, आपको क्या करना है, नीचे दिए गए शब्दों के उचित वचन वाले रूपों को वाक्यों को पूरा करें। चिड़िया ने आम के पेड़ पर घोंसला बनाया। यहाँ से छांट के लिखना है। गुफाओं में सुंदर सुंदर क्या थे? चित्र थे। प्रदर्शनी में ढेर सारी मूर्तियाँ थी। हमें पेड़ों को नहीं काटना चाहिए। उसने अपने चित्रों की प्रदर्शनी लगाई। मेले में बच्चों ने जलेबी खाई। ठीक है? उसके बाद है अपनी दस क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दस है, अपनी किसी रोचक यात्रा के बारे में बताते हुए नानी जी को पत्र लिखिए। तो देखो आपने अपनी नानी जी को लिखना है, तो देखो आप क्या लिखोगे, कहाँ बैठे, कहाँ हो, परीक्षा भवन में बैठे हो, एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हो, तो परीक्षा भवन क ख ग मतलब अपना नाम लिख दिया, दिनांक आज की डेट जो हो भी होगी आपने वो डेट लिख देनी है, जैसे मान लो चौबीस नवंबर दो हज़ार बीस। पूज्य नानी जी, किसको लिख रहे हो? नानी जी को। सादर प्रणाम मतलब नमस्ते, नमस्कार कर रहे हो। मैं यहाँ पर कुशल पूर्वक हूँ, ठीक है, मैं लड़की हूँ तो मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, मैं यहाँ पर कुशल पूर्व हूँ, कुशल पूर्व हूँ या कुशल पूर्वक हूँ। आशा करती हूँ कि आप भी कुशल पूर्वक होंगे, भी आप भी अच्छे होंगे। मैं आपको गर्मी की छुट्टियों की अपनी एक रोचक यात्रा के बारे में बताना चाहती हूँ कि मैं चाहती हूँ। गर्मियों की छुट्टियों में हम शिमला घूमने गए थे। मैं शिमला घूमने गई थी और वहाँ पर मैंने खूब मस्ती की। हमने यहाँ पर घुड़सवारी की, घुड़सवारी करी और यहाँ पर हमने ऊँची ऊँची पहाड़ियाँ भी देखी। हमें यहाँ का वातावरण बहुत अच्छा लगा कि मुझे यहाँ का जो वातावरण है बहुत अच्छा लगा। अपन अगली गर्मियों की छुट्टियों में भी मैं शिमला जाना पसंद करूँगी। नाना जी को मेरा प्रणाम कहना। आपकी नातिन, नातिन मैं लड़की हूँ ना तो नातिन कौन है आपकी नातिन? मेरा नाम जैसे मान लो कि पल्लवी है तो मैं यहाँ पल्लवी लिख दूंगी। आपका लड़कियों का नाम है नव्या है, नव्या लिख लेना, या मुस्कान, ज्योति, कुछ भी है। लड़कियाँ ना, लड़कियाँ लिखेंगी नातिन और लड़के लिखेंगे नाती, ठीक है।